सारस क्रेन भारत में पाए जाने वाले क्रेंज की अकेली ब्रीडिंग प्रजाती है 1500 सेंटीमिटर लंबे रेड क्राउंड सारस क्रेन उड़ने वाले परिंदों में सबसे लंबे होते हैं सारस आमतोर पर हरी भरी दलदली जगों और धान के खेतों में मिलते हैं धान की फसल के बीच उनके अंडे सुरक्षित रहते हैं सारस का होना पानी की मौजूदगी का संकेत भी है जो खेती के लिहाज से अच्छा है उत्तर परदेश भारत के करीब 70 फीसदी सारसों का ठिकाना है और यहां का राज़ पक्षी भी है स्थानिय लोग वाइड लाइफ ट्रस्ट आफ इंडिया के साथ मिलकर सारसों के सनक्षन में जुटे हैं मैं रात में टॉर्च लेकर उनके घोंसले और अंडे चेक करता हूँ ताकि कोई उन्हें नुकसान ना पहुँचाए और उन्हें मारने की कोशिश ना करे आज इस प्रोजेक्ट में डेड सो से ज़्यादा सारस मित्र और बीस हजार से ज़्यादा वॉलेंटर जुड़ चुके हैं 2013 में पूर्वी उत्रप्रदेश इलाके में मात्र छे सो सारस बचे थे स्थाने लोगों की कोशिशों से सारसों की आबादी आज चार गुना बढ़ चुकी है